हेलो दोस्तों, डब्ल्यू एस क्यूब टेक के चैनल पे मैं आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। दोस्तों आज सिक्स क्लास के कंप्यूटर में हम लोग डिस्कस कर रहे हैं अपने MS Excel के एक और नए टॉपिक को। तो आज का जो टॉपिक है अपना वो है यहाँ पर Workbook and Worksheets. तो दोस्तों Workbook और Worksheet होता क्या है, हम लोग एक बार उसको लेकर के बात कर लेते हैं। Workbook का मतलब है सिंपल सी आपके पास एक फाइल, एक फाइल जो हम लोग एक्सेल में क्रिएट करते हैं। MS Excel में बनने वाली कोई भी फाइल जो है उसको हम लोग यहाँ क्या कह सकते हैं, Workbook. और दोस्तों Workbook के अंदर, उस फाइल के अंदर आपके पास बहुत सारे शीट्स हो सकती है। उन हर शीट को अपन यहाँ पर क्या बोल सकते हैं, Worksheet. तो एक सिंपल सी डेफिनेशन जो है आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है कि workbook is an Excel file containing many worksheets, यानी कि वर्कशीट्स की जो कलेक्शन है उसको आप क्या बोल सकते हैं यहाँ पर एक Workbook. जबकि वर्कशीट्स क्या होती है, worksheet has a single spreadsheet containing data. Actual data आपका किसमें स्टोर होता है, वर्कशीट्स में। और वैसे ही वर्कशीट्स के डेटा को या वर्कशीट्स के कलेक्शन को आप क्या बोलते हैं यहाँ पर, Workbook. दोस्तों इसको प्रैक्टिकली आपको एक बार फिर से मैं बता देता हूं। तो मैं यहाँ स्टार्ट करने वाला हूं एक्सेल सॉफ्टवेयर को। डेफिनेशंस आपको समझ में आ गई होंगी तो ऑब्वियसली आपको यहाँ पर ये सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। यहाँ मेरे पास एक फाइल है, इस फाइल को मैं क्या कह रहा हूँ दोस्तों, यहाँ पर एक Workbook. अब Workbook के अंदर अगर आप देखेंगे तो यहाँ मेरे पास बहुत सारी अलग-अलग फाइल्स हो सकती है। दोस्तों यहाँ पर मैं अपनी इन फाइल्स का कुछ नाम दे सकता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर नाम दे देता हूँ कोई मंथ के अकॉर्डिंग या कोई डे के अकॉर्डिंग। जैसे कि सपोज ये है मेरे पास संडे का डेटा, ठीक है, ये मेरे पास है संडे का डेटा, ये है मेरे पास मंडे का डेटा, देन ये मेरे पास है ट्यूसडे का डेटा, और ऐसी दोस्तों ये मेरे पास है वेडनेसडे का डेटा। ठीक है, पर्टिकुलर कोई डेटा है जो संडे का होगा, कुछ डेटा मंडे का होगा, ट्यूसडे का होगा, वेडनेसडे का होगा। तो दोस्तों संडे का आपने कोई सपोज कुछ कलेक्शन है, सपोज मैं बात करता हूँ कोई शॉप्स को लेकर के, तो उनका कुछ ये कुछ ऐसा कुछ कलेक्शन रहा होगा, ऐसे कुछ भी आप ले लीजिए। इसी टाइप से ये सपोज वेडनेसडे का था, मैं यहाँ पर आ, कुछ ट्यूसडे की इंफॉर्मेशन डाल देता हूँ। ऐसी दोस्तों मैं यहाँ पर मंडे की कुछ इंफॉर्मेशन यहाँ पर स्टोर कर देता हूँ, और ऐसी दोस्तों मैं यहाँ पर संडे की भी कोई इंफॉर्मेशन स्टोर कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ आप देख रहे होंगे ये जो कंप्लीट फाइल बनेगी, जब मैं अपनी इस फाइल को सेव करूंगा, ठीक है, कुछ भी नाम आप दे सकते हैं आपकी फाइल का। तो सेव करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, जैसे मैं सपोज डेस्कटॉप पे फाइल को सेव करना चाह रहा हूँ, इस फाइल का नाम पूछेगा, कुछ भी नाम दे सकते हैं आप। दोस्तों मैं यहाँ पर नाम देता हूँ सपोज की ए बी सी डी, आप कुछ भी नाम दे सकते हैं। आप ऑब्जर्व करेंगे दोस्तों यहाँ पर आपकी फाइल का एक्सटेंशन होता है जो कहलाता है डॉट एक्स एल एस, ठीक है, एक्स एल एस यानी कि एक्सेल की शीट, और उसके बाद एक और एक्स मिलता है आपको जिसका मतलब होता है एक्सटेंसिबल, ठीक है। तो ये आपके पास है यहाँ microsoft excel की शीट एक्सटेंसिबल है, और मैं यहाँ इसको क्या कर देता हूँ, सेव कर देता हूँ। तो ये आपकी फाइल जो है डेस्कटॉप पे सेव हो जाएगी। फाइल मतलब ये कंप्लीटली आपकी फाइल जिसमें संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे सारी शीट का डेटा है। तो दोस्तों यहाँ पर आपकी जो ये शीट है, या कह सकते हैं कि ये आपकी जो फाइल है वो फाइल क्या है, कलेक्शन ऑफ वर्कशीट्स, यानी कि संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे सभी की शीट्स है। तो शीट्स क्या हो गई, इंडिविजुअल शीट है, एक इंडिविजुअल Spreadsheet है जहां पर आप एक्चुअल डेटा स्टोर करते हैं, और Workbook क्या हो गई, कलेक्शन ऑफ Worksheet. तो दोस्तों आपको ये टॉपिक बहुत अच्छे से प्रैक्टिकली समझ में आया होगा। तो इस तरीके से आज हम लोग इस वीडियो में इतना ही देखते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए। Thank you.